हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है मोहित और आप देख रहे हैं EFT। तो आज हम अपने चैनल पर एक ऐसी रेसिपी बनाने चल रहे हैं जो मेरी पर्सनल फेवरेट है और आप जब इसे देख लेंगे तो मेरा पूरा भरोसा है कि ये आपकी भी पर्सनल फेवरेट हो जाएगी, क्योंकि ये रेसिपी है ही ऐसी कि मतलब इसमें जो लास्ट में जो टेस्ट आता है या फिर जो इस बनने के बाद जो इसका जायका आता है वो इतना चटकारेदार है, इतना ज़्यादा अलग है कि आप जितने भी चिकन की रेसिपी आज तक खाए होंगे वो सबसे अलग है। ये रेसिपी तो वैसे मेनली इंस्पायर्ड है मुर्ग दो प्याज़ा से, लेकिन इसका ये मेरा अपना खुद का वर्जन है जिस वर्जन से मैं इसको बनाता हूँ। तो चिकन दो प्याज़ा की रेसिपी मैंने चैनल पे अपलोड की है, बट ये मेरा मॉडिफाइड वर्जन है चिकन दो प्याज़ा को बनाने का। और ये इतना टेस्टी होता है कि अगर आपने इसे अपने घर में बनाया तो इसके अरोमा से आपका पूरा घर जो है वो महक जाएगा और टेस्ट तो मतलब लाजवाब होता है। और इसका जायका आप ऐसा समझ लीजिए कि आप इस चिकन की रेसिपी को जब भी बनाएंगे तो ये महसूस होगा लोगों को कि कहीं बाहर से या रेस्टोरेंट से या होटल से कहीं से चिकन किसी के घर में आया हुआ है, क्योंकि चिकन की रेसिपी में जो भी चीज़ें, जो भी मसाले, जो भी एरोमेटिक मसाले इसमें यूज़ होने वाले हैं वो इतना ज़्यादा फ्रेगरेंट हैं और ये रेसिपी इतनी वर्सेटाइल है कि आप कभी भी किसी भी इवेंट में, किसी भी अच्छे कामों में इसको बना सकते हैं और जिस भी गेस्ट को आप इसे चखाएंगे या खिलाएंगे वो बार-बार आपसे इसकी रेसिपी ही पूछता रह जाएगा। रीज़न ये है कि ये रेसिपी है ही ऐसी, मैंने जितने लोगों को खिलाया वो मुझसे इसकी रेसिपी मांग चुके हैं। तो चलिए देखते हैं चिकन दो प्याजा की रेसिपी मेरे वर्जन में। तो चलें। तो फ्रेंड्स, चिकन की इस मसालेदार और चटकारेदार रेसिपी को बनाने के लिए हमें जो इंग्रेडिएंट्स चाहिए उन सभी को मैंने एक जगह पे सेग्रीगेट कर लिया है, जिसमें सबसे पहले है ये एक के जी चिकन। चिकन आप बोन वाला लें, बोनलेस चिकन इसमें अच्छा नहीं लगता है। तो मैंने यहाँ पर एक के जी बोनलेस चिकन लिया हुआ है, इसे अच्छे तरीके से साफ़ कर लिया है और चिकन को बड़ी-बड़ी पीसेस में कटाया है, क्योंकि चिकन जो है वो भून के ही पकाया जाएगा इस रेसिपी में, इसलिए चिकन को आप बड़ी पीसेस में ही रखें। फिर साथ में मैंने यहाँ पे दो नींबुओं का रस ले लिया है, लगभग तीन या चार बड़े साइज़ के प्याज आप इस तरीके से लच्छेदार काट लें, क्योंकि इसे हमें बरिस्ता बनाना है या इसे फ्राइड अनियन तैयार करना है। यहाँ पे हमने कुछ खड़े मसाले लिए हैं। खड़े मसाले में वही नॉर्मल मसाले जो हम लोग हमेशा यूज़ करते आ रहे हैं, जिसमें से दो से तीन लगभग दालचीनी है, दो इलायची, दो बड़ी इलायची, दस से बारह काली मिर्च और थोड़ा सा जायफल, जावित्री भी आप इसमें यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे कुछ पिसे मसाले हैं। पिसे मसालों में पिसी धनिया, पिसा मिर्च, कुटी हुई काली मिर्च, और हल्दी। साथ में थोड़ा सा मैंने यहाँ पर chicken masala यूज़ किया है, आप कोई भी दूसरा मसाला यूज़ कर सकते हैं। chicken masala से थोड़ा सा क्या होता है कि इसमें जो वो वाला फ्लेवर, जो गरम मसाले की जो कमी है वो इसमें पूरी तरीके से फुलफ़िल हो जाती है। साथ में कुछ हरे मसाले, हरे मसाले में हमने यहाँ चार हरी मिर्चें ली हैं, ये कम तीखी वाली मिर्च हैं। साथ में एक इंच अदरक का टुकड़ा और थोड़ा दस से बारह जवा लहसुन का। लहसुन इसमें ज़्यादा नहीं पड़ता क्योंकि इसमें बेस जो है वो दही से तैयार होता है। यहाँ पर मैंने 600 ग्राम के लगभग अच्छी से फिटी हुई दही ले ली है, दही खट्टी नहीं है। साथ में हमने तीन या चार बड़े साइज़ के टमाटर लिए हैं। टमाटर को हमने इस शेप में काटा है, आपको भी टमाटर को इसी शेप में काटना है। अगर आप दूसरे शेप में काटेंगे तो छिलके आपको चिकन में मिलेंगे। तो रेसिपी में जिस तरीके से टमाटर इसमें दिखाया गया, अगर उस तरीके से आप काटेंगे तो रेसिपी में आपको टमाटर के छिलके, बीज कुछ भी नहीं मिलेंगे और रेसिपी बेस्ट बनेगी। तो हमने यहाँ पर क्या कर लिया है, वेजिटेबल ऑयल या रिफाइंड ऑयल लिया हुआ है, आप कोई भी दूसरा ऑयल यूज़ कर सकते हैं। सरसों का तेल अवॉइड करें क्योंकि वो थोड़ा तेज़ होता है और इसे हमें स्मूथ ग्रेवी के साथ थोड़ा सा कम वो हार्ड फ्लेवर के साथ बनाना है, इसलिए हम इसमें वेजिटेबल ऑयल मिक्स करेंगे। तो हमने प्याज को फ्राई करके वरिस्ता बना लिया है और प्याज को हमने निकाल दिया है। रेसिपी में जो प्याज है वो बेस नहीं है, रेसिपी में जो प्याज है वो सिर्फ़ और सिर्फ रंग के लिए यूज़ हो रही है। इसमें जो बेस बनेगा वो टमाटर और दही से बनेगा। जो जिस तेल में हमने प्याज फ्राई किया था उसी तेल में हमने अपने खड़े मसाले डाल दिए हैं। जब तक ये खड़े मसाले चटक जाते हैं उसके बाद हम इसमें अपना टमाटर जो हमने काटा हुआ था इस शेप में उसको इसमें डाल देंगे। फ्रेंड्स, ज़्यादातर रेसिपीज़ में आपने देखा होगा कि इस स्टेज में प्याज डाली जाती है, बट इसमें क्या होता है, इसमें बेसी टमाटर और दही से बनता है, इसलिए खड़े मसालों के जस्ट बाद आपने इसमें टमाटर यूज़ करना है। टमाटर को अच्छे से गलाने के लिए मैंने इसमें जो भी नमक रिक्वायर्ड था चिकन की ग्रेवी में वो पूरा नमक अभी ही डाल दिया है, क्योंकि नमक अब आगे हम इसमें नहीं डालेंगे। जितनी भी नमक की ज़रूरत थी वो सारा नमक हमने इसमें डाल दिया है। अब टमाटर इसमें हल्का हल्का गलने लग गया है। तो जब टमाटर हल्का सा गलने लग जाए तो जो हमने अदरक, लहसुन और हरी मिर्च का पेस्ट बनाया हुआ था वो इसमें ऐड कर देंगे। अदरक, लहसुन और हरी मिर्च का पेस्ट टमाटर के साथ ऐड करने पे जो खुशबू मतलब आप महसूस करेंगे, जो यहाँ पे मैं महसूस कर रहा हूँ, वो एकदम आउट ऑफ द वर्ल्ड होगी। मतलब बेस्ट खुशबू निकल कर आती है और पूरा घर आपका जो है वो महक जाएगा। इतना, इतनी प्यारी रेसिपी है ये। तो फिर हमने इसको अच्छी तरीके से भून लिया है। अच्छी तरीके से क्या मतलब दस या बारह मिनट तक मैंने इसको, इसका कच्चापन जाने तक भून लिया है। उसके बाद इसमें जितने भी पिसे मसाले हमने आपको दिखाए थे वो सारे पिसे मसाले हमने इसमें ऐड कर दिए हैं। पिसे मसालों को डालने के बाद अब इस ग्रेवी का जो रंगत है वो चेंज हो जाएगी पूरी तरीके से, ग्रेवी गाढ़ी होने लगेगी। बट इसमें अभी हमने पानी कहीं पे भी नहीं डाला है। इसमें पानी की ऐड ऐड तब होगा जब चिकन जो है वो अपना सारा पानी सोख चुकेगा और वो पूरा पानी अच्छी तरीके से हम इसमें ड्राई कर देंगे, तब इसमें हम पानी ऐड करेंगे। पहले चिकन के पानी में ही हमें ग्रेवी पकानी है। तो हमने यहाँ पर जो एक के जी चिकन लिया हुआ था वो पूरा चिकन इसमें ऐड कर देंगे। चिकन की यहाँ पर मैंने बड़ी पीसेस, बोन वाली पीसेस ली हुई हैं। बोनलेस पीस आप इसमें नहीं लें, बोनलेस पीसेस बटर चिकन में या चिकन अफ़गानी में अच्छी लगती हैं, बट इसमें जो है वो आप बोन वाली चिकन की पीसेस ही लें। बोन वाली चिकन के पीसेस को जो हमने बड़ी बड़ी कटाया हुआ था उसको जब इसमें डाल दिया है, अब इसको हम इसमें स्टर करेंगे।
बस इतना स्टर करेंगे कि जो इसमें जितना भी मसाला ग्रेवी में हमने डाला हुआ था वो चिकन में चारों तरफ से लग जाए और इसे अब हम ढक देंगे 10 से 12 मिनट के लिए मीडियम लो फ्लेम पे। देखिए 10 से 12 मिनट बाद चिकन ने अपना सारा पानी इसमें रिलीज़ कर दिया है और ग्रेवी जो है वो अब पूरी तरीके से चिकन के साथ घुल मिल सी गई है। यही स्टेज हमें चाहिए था। अब हमें क्या करना है, भून के जो इसका जितना भी चिकन का पानी एक्सेस आया हुआ है उसे साथ में हम निकाल देंगे। तो जैसे जैसे मैंने पानी इसमें उड़ा दिया है, अब ग्रेवी हल्की हल्की गाढ़ी होने लग गई है। तो हमने जो प्याज अपना बरिस्ता जिसे कहते हैं फ्राइड अनियंस, उस उसको इसमें डाल देंगे। अब जब इसे हम इसमें डालेंगे तब आप चिकन की रंगत देखिएगा किस तरीके से पूरा चिकन का माहौल ही बदल जाएगा। चिकन के जो फ्राइड अनियन है उसको हमने डाल के इसमें स्टर किया तो जो रेसिपी है उसमें क्या होता है कि जब आप इसमें चिकन डालेंगे तो ये पूरी तरीके से ग्रेवी गाढ़ी हो जाएगी और इसमें रिक्वायर्ड होगा पानी का। लेकिन अभी पानी आपको नहीं ऐड करना है, आपको इसकी आंच कर देनी है स्लो और इसे स्लो आंच पे धीरे धीरे भूनना है, जैसा कि मैं भून रहा हूँ यहाँ पर। अब देखिए फ्रेंड्स, जैसा कि आप देख रहे हैं इस रेसिपी में जो इस ग्रेवी है वो ग्रेवी में आपको प्याज अलग अलग दिख रही है और चिकन अलग दिख रहा है। लेकिन जैसे जैसे मैं इसको भूनता चलूँगा, आगे के स्टेज चलता चलूँगा, वैसे धीरे धीरे ये जो है अपना पूरा जो रंगत है वो चेंज करता चलेगा। अब इसमें जो मैंने chicken masala बचाया हुआ था, chicken masala हमने स्टार्टिंग में नहीं डाला था क्योंकि chicken masala जो होता है वो महक के लिए डाला जाता है। अगर आप पहले ही इसे भून देंगे तो सारी महक इसकी निकल जाएगी। तो हमने chicken masala जो बचाया हुआ था वो chicken masala भी इसमें ऐड कर दिया है। अभी भी फ्रेंड्स ग्रेवी और चिकन अलग अलग दिख रहा है, आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। जैसा कि मैंने बताया, ये मेरे हिसाब से चिकन की वर्ल्ड बेस्ट रेसिपी है, क्योंकि आप जब बनाएंगे तो आपको खुद ही इसका अंदाज़ा हो जाएगा। जो हमने यहाँ पर दही जो है वो फेंटी हुई थी, वो दही अच्छी से फेंटी हुई वाली इसमें डाल दी है। जब आप इसमें दही डालेंगे तब इसमें क्या होगा, इसकी ग्रेवी तो इंक्रीज़ हो ही जाएगी, बट इसका रंग भी आपको पूरा तरीके से चेंज दिखेगा। हमने इसमें दही डाल दी है। दही डालने के बाद अब हम इसे आंच को स्लो कर देंगे क्योंकि इसमें नमक और टमाटर दोनों ही पड़े हुए हैं और दही के सेपरेट होने के चांसेस ज़्यादा हैं, इसलिए आंच को आपको कर देना है स्लो और इसे अच्छी तरीके से स्टर करके चिकन को ग्रेवी के साथ अच्छी तरीके से मिलाना है। फ्रेंड्स ध्यान रखें बहुत ज़्यादा ना चलाएँ क्योंकि भूनने के प्रोसेस में चिकन जल्दी पक जाता है और टूटने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं, इसलिए दही डालने के बाद अब इसे थोड़ा सा ही चलाएँ। फ्रेंड्स अब आप ग्रेवी देख सकते हैं, ग्रेवी की रंगत पूरी तरीके से बदल चुकी है और इसी तरीके की ग्रेवी हमें चाहिए थी। अब इसमें हमने जो है अपना जो दो नींबुओं का रस इसमें हमने रखा हुआ था वो दो नींबुओं का रस भी इसमें ऐड कर दिया है। जैसा कि देखिए फ्रेंड्स इसमें कुछ कुछ चिकन टूटने लगे हैं, तो आपको बहुत ज़्यादा स्टर नहीं करना है, नहीं तो चिकन सारे टूट जाएंगे और आपको सिर्फ बोन ही मिलेगी खाने के लिए। इसलिए कोशिश कीजिए कि आप ज़्यादा स्टर ना करें, थोड़ा सा स्टर करके इसे छोड़ दें, अपने ही आँच में अपने ही ग्रेवी में पकने दें। 10 से 12 मिनट पकाने के बाद अब हम इसमें ऐड करने चल रहे हैं चाट मसाला। फ्रेंड्स जैसा कि मैंने आपको बताया था कि ये बहुत ही चटकारेदार चिकन है और चाट मसाला ही इसकी पूरी रेसिपी का चार चांद है। अगर आपने इसमें चाट मसाला ऐड नहीं किया तो चिकन का मतलब ही नहीं, इस चिकन को बनाने का कोई मतलब नहीं। आप इसमें एक चम्मच के लगभग चाट मसाला ज़रूर ऐड करें और फिर इस चिकन को खाएँ।
मैं बता definitely गारंटी के साथ कह सकता हूँ कि ये चिकन आप बार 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 हज़ार बार बनाएंगे। ये चिकन की रेसिपी है ही ऐसी। तो फ्रेंड्स, जैसे ही चाट मसाला इसमें इसमें डाला है तो ग्रेवी अब धीरे धीरे गाढ़ी होने लगी है और तेल भी इसमें सेपरेट होने लगा है। तो मैंने इसमें धनिया का पत्ता जो हमने कोरिएंडर लीव्स काट के रखी थी उसको इसमें ऐड कर दिया है। फ्रेंड्स, कोरिएंडर लीव्स आप कभी भी चिकन के ठंडा होने के बाद ना डालें, क्योंकि कोरिएंडर का फ्लेवर कभी भी आपको चिकन के ठंडे होने के बाद धनिया की पत्ती डालने पर नहीं आएगा। आपको अगर धनिया की पत्ती डालनी है तो मसाला पक रहा है उसी समय आप कोरिएंडर ऐड कर दें। ये टिप्स मैं आपको बार बार दे चुका हूँ। तो फ्रेंड्स, धनिया की पत्ती डालने के बाद मैंने इस चिकन को उतार लिया था। चिकन पूरी तरीके से तैयार हो चुका है। आप भी इसे अपने घर में बनाएँ और अपने घर वालों को खिलाएँ। Thank you.